सो, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं nature and features of capital market. अभी तक हम देख चुके थे कि capital Market क्या होता है, वो मार्केट जिससे कि कोई भी कंपनी अपना लॉन्ग टर्म के लिए पैसा उठाती है। ठीक है, किसी को ह्यूज अमाउंट चाहिए, किसी ने कोई बिजनेस स्टार्ट किया है, अगर उसको लॉन्ग टर्म के लिए कहीं से पैसा उठाना है तो वो कहाँ से उठाएगा? Capital Market. इसकी मीनिंग और डेफिनेशन मैंने सेपरेट वीडियो में डिस्कस की हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं natures and features of capital market. If you like this video please do like and subscribe and comment if you have any doubt on any topic. Okay, so what are the natures and features of capital market? First, it links between the savers and investment opportunities. अब ये कैसे लिंक करता है सेवर्स को और इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को? फॉर एग्जांपल, मैंने ये कंपनी खड़ी की हुई है, ओके, और मेरे को चाहिए पैसा। मैंने स्टार्टिंग में कंपनी खड़ी हुई है, इतना कैपिटल मेरे पास अवेलेबल नहीं है कि मैं एक कंपनी को स्टार्ट कर लूँ। फॉर एग्जांपल, ये कंपनी को चलाने के लिए मेरे पास दो करोड़ रुपये होने चाहिए, लेकिन मेरे पास अभी अवेलेबल है वन करोड़ रुपीज़। तो मेरे को कहाँ पे जाना पड़ेगा? ह्यूज अमाउंट है, लॉन्ग टर्म के लिए पैसा चाहिए, क्योंकि अगर मैं शॉर्ट टर्म के लिए पैसा उठाऊंगी तो क्या होगा, अभी मुझे स्टार्टिंग में इतना पैसा मिलना या फिर इतना प्रॉफिट होना स्टार्ट नहीं होगा। तो अगर मैंने मनी मार्केट से पैसा उठा लिया तो वो मेरे लिए क्या होगा, लॉस के लिए होगा। ठीक है, लॉस क्रिएट करेगा, क्योंकि उसमें जो है शॉर्ट टर्म के लिए पैसा मिलता है, मिनिमम वन ईयर के लिए। तो ये मेरे बिजनेस के लिए सुटेबल नहीं है। तो मेरे को कहाँ जाना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म पैसा उठाने के लिए जाना पड़ेगा capital Market में। और capital Market से मैं पैसा उठाऊंगी किससे, सेवर्स से, जो भी सेवर्स हैं। अच्छा, capital Market से कैसे पैसा उठाऊंगी कि पर, जो बंदे हैं बाहर की पब्लिक है वो क्या कर परचेज़ करेगी, उस कंपनी के शेयर्स परचेज़ करेगी, उस कंपनी के डिबेंचर्स परचेज़ करेगी, उस कंपनी के बॉन्ड्स जो होंगे वो परचेज़ करेगी। ठीक है, जो भी पब्लिक होगी आएगी और अपनी जो सेविंग अमाउंट्स है, जो भी उसने सेव कर रखा है, उससे वो क्या करेगी, शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स परचेज करेगी और कंपनी के पास पैसा चला जाएगा। उससे क्या होगा, कंपनी की जो दो करोड़ की नीड थी वो फुलफिल हो जाएगी। ठीक है, एक करोड़ उसके पास पड़ा था, एक करोड़ उसने कहाँ से उठा लिया, पब्लिक से उठा लिया, क्योंकि पब्लिक ने उस कंपनी के शेयर्स और डिबेंचर्स परचेज कर लिए। अब इससे क्या होगा कि ये जो है लिंक क्रिएट कर देती है कि सेवर्स को भी क्या हो जाता है, एक अच्छा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। सेवर्स के लिए क्या फ़ायदा होता है कि वो जाकर कंपनी में शेयर्स और डिबेंचर खरीदती है। अब कंपनी उस पैसे को कहाँ पर लगाएगी, अपनी बिजनेस में लगाएगी या फिर कोई इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी उसके पास है। सारी टेंशन किसकी हो गई, कंपनी की हो गई कि कंपनी को अब अपनी इन्वेस्टमेंट करके उन बंदों को भी इंटरेस्ट पे करना है, डिविडेंड पे करना है, प्लस उसको खुद का भी प्रॉफिट निकालना है। ओके, सो इस तरीके से जो हमारे capital Market होता है क्या करता है, लिंक क्रिएट कर देता है between the savers and the investment opportunities. So capital Market is a crucial link between the saving and investment process. क्या क्रिएट कर देता है, क्रूशियल लिंक क्रिएट कर देता है between the savers and the investment process. The capital Market transfer money from the savers to the entrepreneurial borrowers. तो ये किसके पास ट्रांसफ़र कर देता है, जो भी सेवर्स होते हैं, पब्लिक ने जो भी सेविंग्स इकट्ठी की हुई होती है उस पैसे को कहाँ पर ट्रांसफ़र कर देता है, एंटरप्रेन्योरियल बोरोवर्स के पास में। अगर capital Market नहीं होती तो कोई भी बंदा किसी भी बंदे पे विश्वास नहीं करता। कैसे, जैसे कि ए पर्सन ये है और बी पर बी कंपनी ये है, ठीक है। कंपनी बोलेगी कि आप आओ, आप पब्लिक को बोलेगी वो ए बी सी पर्सन है फॉर एग्जांपल कि मेरे को पैसे चाहिए, तो बंदे क्या बोलेंगे, मेरे को तो विश्वास नहीं है भाई तेरे पे, मैं क्यों पैसा दूँ अपना, ठीक है। तो मनी मार्केट जो हमारी ये capital Market होती है, और मनी मार्केट में क्या होता है, ये जो है गवर्नमेंट एसोसिएटेड होती है कि एक सर्टिफाइड कंपनीज होती हैं, इसलिए बंदे जो हैं उन पर भरोसा करने के बाद अपनी सेविंग्स को इनकी कंपनीज़ में इन्वेस्ट कर देते हैं कि हाँ मेरे को कुछ टाइम पीरियड के बाद यहाँ से एक अच्छा रिटर्न मिलेगा, ठीक है। तो ये भरोसा देखकर ही जो बंदे होते हैं, जो पब्लिक होती है, वो यहाँ पर अपना सेविंग्स जो है वो इन्वेस्ट कर देती है, वरना कोई विश्वास ही नहीं करता, ठीक है। तो हमारी capital Market क्या कर देती है, ये हमारी लिंक क्रिएट कर देती है between the savers and the investors और entrepreneurial borrowers. Now next is deals in long term investment. अच्छा, ये हमें पहले भी पता है, कैपिटल और मार्केट। Capital Market ऑलवेज किस में डील करती है, जो कि हमें लॉन्ग टर्म के लिए पैसा दिलाता है। अगर बिजनेस को अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, कोई, कोई बंदा है ए पर्सन, उसको अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, तो वो शॉर्ट टर्म के लिए तो पैसा उठाएगा नहीं, क्योंकि उसका बिजनेस न्यू न्यू है, ओके, तो उसको लॉन्ग टर्म के लिए पैसा उठाना पड़ेगा, जिससे कि अगर उसको कोई लॉस भी होता है तो वो उसका ईजिली कवर हो जाए इतने, ठीक है। तो वो हमारा capital Market किस में डील करता है, it deals in the long term funds और लॉन्ग मीडियम टर्म। ये हमें मिनिमम फाइव ईयर टेन ईयर्स के लिए जो पैसा प्रोवाइड कराते हैं उन, अ, जो हमारी सिक्योरिटीज़ होती है उसमें डील करता है, okay. It does not deal with channelizing savings less than one year. ये उस सेविंग्स में या फिर उस इंस्ट्रूमेंट्स में डील नहीं करता है जो कि लेस देन वन ईयर के लिए लोन्स प्रोवाइड कराती हैं, फंड्स प्रोवाइड कराते हैं, okay. So capital market always deals in the long terms और medium terms funds, okay. Next is utilize intermediaries. अब ये यूटिलाइज इंटरमीडियरीज क्या होता है, capital market makes use of different intermediaries. Capital market अगर हमें यूज़ करना है तो उसके अंदर वेरियस इंटरमीडियरीज हमें यूज़ करने पड़ते हैं, जैसे कि ब्रोकर्स हो गए, अंडरराइटर्स हो गए, डिपॉजिटर हो गए, एटसेट्रा हो गए, ठीक है। अब ये इंटरमीडियरीज क्या होते हैं, जैसे कि आप शेयर्स को परचेज करते हैं, आपको इतनी नॉलेज नहीं होती शेयर मार्केट की, तो आप किसको हायर कर लेते हैं, पड़ता है ब्रोकर्स को, अंडरराइटर्स को, डिपॉजिटर्स को। किस लिए? क्योंकि बिजनेस में हर कोई स्पेशलाइज पर्सन नहीं होता। फॉर एग्जांपल मेरे को शेयर्स खरीदने हैं किसी कंपनी के, तो मेरे को नहीं पता होगा मार्केट में कौन सी कंपनी के शेयर्स जो है आने वाले फाइव इयर्स में ग्रो करने वाले हैं, या फिर ये वाली कंपनी जो है अच्छा इन्वेस्टमेंट अप्रोच अपने पास रखी है, या फिर ये वाली कंपनी जो है आने वाले टाइम में बूम पे जाने वाली है, मतलब उसको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होने वाला है। सो ये सब कुछ किसको पता रहता है? ब्रोकर्स को पता रहता है, अंडरराइटर्स को पता रहता है, डिपॉजिटर्स को प-, पता रहता है। तो आप क्या करते हैं, इन सबको हायर करते हैं, इंटरमीडियरीज को, इनको जो है अपना पेमेंट करते हैं कि आप हमारी तरफ से ये सब कुछ चीज़ें देखें और हमें प्रॉफिट निकलवा कर दीजिए। मेरे इस सेविंग अमाउंट को, जो भी मैंने अपना सेव किया हुआ अमाउंट इन्वेस्ट किया है, मेरे को किस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए, कहाँ से मुझे अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। These intermediaries act as a working organ. So ये कैसे वर्क करते हैं? ये वर्क करते हैं as a working organ. Company के अंदर कैसे वर्क करते हैं? These are working as a working organ of capital market and are very important element of capital market. और ये capital Market के अंदर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, बिकॉज इनके पास ही एक बहुत अच्छी स्पेशलाइज नॉलेज होती है स्टॉक मार्केट की कि कहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए, किस कंपनी में हाई ग्रोथ होने वाली है आने वाले टाइम पे, इस कंपनी में इन्वेस्ट होके जो हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिलेगा, फिर कौन सी कंपनी डूबने वाली है, कौन सी कंपनी को इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, कौन सी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। तो ये सब कुछ कौन बताता है? Intermediaries. Okay, next is determinants of capital formation. अब जो हमारा ये होता है capital Market, हमारी कैपिटल फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है मार्केट के अंदर। The activities of capital market determine the rate of capital formation in economy. क्योंकि हमारी जो बिजनेसेस होते हैं वो क्या करते हैं, पब्लिक से पैसा उठाते हैं इन फॉर्म ऑफ शेयर्स और डिबेंचर्स, वो लोन ले लेते हैं पब्लिक से और उसको अपने एक इन्वेस्टमेंट में एक इन्वेस्ट करते हैं, एक किसी भी के आने वाले टाइम में इस चीज़ की ग्रोथ होने वाली है, तो उससे वो क्या निकालते हैं, प्रॉफिट निकालते हैं। प्रॉफिट से हमारा क्या होता है, कैपिटल फॉर्मेशन होता है और हमारी कंट्री की इकोनॉमी क्या होती है, बूम होती है, ठीक है। जैसे कि हमारे मोदी जी बोलते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा एंटरप्रेन्योरशिप करो, ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेसेस रन करो, ज़्यादा से ज़्यादा न्यू बिजनेसेस बनाओ। किस लिए कहते हैं? जिसकी वजह से हमारा कैपिटल फॉर्मेशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बने, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी इकोनॉमी बूम हो। Okay, now capital market offers attractive opportunities. Capital market क्या करता है, ऑफर्स करता है अट्रैक्टिव अपॉर्चुनिटीज़ को कि यहाँ इसमें, इस मार्केट में आप यहाँ पर पैसा लगा के कल काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट लगाकर प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। Who have the surplus fund, और जिसके पास ज़्यादा पैसा होता है, सेविंग अमाउंट होता है, उन लोगों से पैसा लेकर वो जो एंटरप्रेन्योर वाला बंदा होता है वो अपना बिजनेसेस में लगाता है, जहाँ से उसको प्रॉफिट होता है। उससे किस किस को बेनिफिट होता है, एक तो हमारी कंपनी को बेनिफिट होता है, प्लस पब्लिक को भी बेनिफिट होता है जो शेयर्स खरीद के रखते हैं, डिबेंचर्स खरीद के रखते हैं, और कैपिटल फॉर्मेशन भी होता है। अच्छा, आप एक चीज़ देखिए, यूएस में जो है, यूएस के अंदर ज़्यादा पर्सन क्या प्रेफर करते हैं, बिजनेस करना, rather than the employ. Employ बनना बहुत कम बंदे पसंद करते हैं, वो करना चाहते हैं अपना खुद का बिजनेस। इसी वजह से वहाँ की जो इकोनॉमी है, द वर्ल्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी हमारी कहाँ की है, यूएस की, ठीक है। तो जिस भी कंट्री की हर एक बंदा एंटरप्रेन्योर बनना चाहेगा, हर एक बंदा बिजनेस कंडक्ट करना चाहेगा, हर एक बंदा कैपिटल फॉर्मेशन करना चाहेगा, वो कंट्री की इकोनॉमी भी कैसी होगी, the highest, world highest economy होगी हमारी उस कंट्री की इकोनॉमी। ऐसी हमारी यूएस की है। यूएस का बंदा कभी भी ये नहीं सोचता कि मेरे को एम्प्लॉयमेंट करना है, मेरे को क्या करना है, एम्प्लॉय बनना है किसी का भी। वो हमेशा सोचता है कि मेरा चाहे छोटा सा बिजनेस हो, लेकिन मेरे को बिजनेस करना है, मेरे को कैपिटल फॉर्मेशन करना है, मेरे को प्रॉफिट निकालना है। Okay, Next is government rules and regulation. हमारा इसमें capital Market में कोई भी, अ, ऐसा कोई वो नहीं होता कि पूरा रेगुलेट करती है, रेगुलेशन करती है, बट ऐसा कोई ये नहीं होता कोई डिसीजन वगैरह की ये लेता है। हमारा capital Market फ्रीली वर्क करता है, लेकिन हर एक चीज़ को रेगुलेट कौन करता है इंडिया के अंदर, हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। सो हमारा रेगुलेशन का वर्क हो गया, पॉलिसीज़ बनाने का वर्क हो गया, जिसकी वजह से कोई भी मिसकंडक्ट ना हो, ठीक है, किसी के साथ कंपनी कोई फ्रॉड करके ना चली जाए, ठीक है। तो ये सब रोकने के लिए हमारी गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है capital Market के अंदर। The capital Market operates freely but under the guidance of government. Capital Market कैसे वर्क करती है, फ्रीली वर्क करती है, लेकिन कैसे वर्क करना पड़ता है, guidance under the government. Government के गाइडेंस में वर्क करना पड़ता है, क्योंकि कल को आएगा कोई भी बंदा उठा लेगा शेयर्स और डिवेंचर से पैसा, अगर उसके साथ फ्रॉड हो गया तो क्या होगा उसको जो है, इसी वजह से गवर्नमेंट ने बोला कि ठीक है भैया तुम्हें जो करना है करो, लेकिन मैं इस पर अपना कंडक्ट रखूँगा, मैं इसको रेगुलेट करूँगा, मैं इसके लिए पॉलिसीज़ बनाऊँगा जिसकी वजह से कल जनरल पब्लिक का कोई नुकसान ना हो, जनरल पब्लिक का कोई भी कंपनी कोई फ्रॉड करके ना चली जाए। Okay, these market functions within the framework of government rules. So ये मार्केट कैसे वर्क करती हैं, within the framework of government rules, जो भी गवर्नमेंट्स के रूल्स बनाए हुए हैं उसके फ्रेमवर्क में रहकर वर्क करती है एंड रेगुलेशंस में। Example, stock exchange work under the regulation of SEBI. Stock exchange हमारा किसके अंदर वर्क करता है, सेबी। सेबी क्या होता है, stock exchange board of India, जो कि गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है। Okay, which is government body, जो कि हमारी कैसी है, गवर्नमेंट बॉडी है। So it was regulated by the government but it works freely. Company अपना प्राइस का, शेयर्स का प्राइस जो है अपने हिसाब से रख सकती है, डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से रख सकती है, उसमें गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होगा। लेकिन हाँ, उनको एक गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के अंदर वर्क करना पड़ेगा, गवर्नमेंट के फ्रेमवर्क के अंदर वर्क करना पड़ेगा। ऐसे ही नहीं कि अपनी मर्जी से कुछ भी रेट, अ, सिलेक्ट कर दिया या फिर किसी के भी साथ फ्रॉड करके चले गए, ऐसा नहीं होगा। तो गवर्नमेंट ने ये सब कुछ रोकने के लिए क्या बोला कि हाँ, हम रूल्स एंड रेगुलेशन बनाएंगे, हम फ्रेमवर्क रखेंगे। Okay, next is an ideal capital Market is one. एक आइडियल capital Market कैसा होना चाहिए, where finance is available at a reasonable cost, जहाँ पे उसको फाइनेंस कैसे अवेलेबल हो, एक रीजनेबल कॉस्ट पे अवेलेबल हो, ठीक है, कि वो लोन उठा रहा है पब्लिक से, जनरल पब्लिक से लोन उठाएगा तो उसको कैसे मिलने चाहिए, ना ज़्यादा हाई कॉस्ट पे ना ज़्यादा लो कॉस्ट पे, उसको एक रीजनेबल प्राइस पे मिलना चाहिए, ठीक है। Which facilitate the economic growth. Capital Market क्या करता है, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ावा देता है। कैसे देता है, क्योंकि कैपिटल फॉर्मेशन में हेल्प करता है। Okay, where market operates are free, fair and competitive, transparent. यहाँ पर मार्केट कैसी होती है, और फ्री वर्क करती है, किसी का भी कोई ऐसा दबाव नहीं होता। अगर किसी को शेयर परचेज करने हैं वो करे, जिसका मन नहीं है, जिस कंपनी में मन नहीं है वो ना करे, ठीक है। जब उसका मन करे वो परचेज करे, जब उसका मन करे वो सेल करे अपने शेयर्स को। फेयर कॉम्पिटिशन होता है, कोई भी ऐसा दबाव नहीं होता कि, उम, ट्रांसपेरेंट वर्क होता है, ठीक है।
Next is must provide sufficient information to the investor. और capital Market में क्या होता है कि प्रोवाइड करी जाती है, जो भी इन्वेस्टर्स आ रहा है, जो भी जनरल पब्लिक है, अगर उसको किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो उसको पहले एक बिल्कुल कैसी इन्फॉर्मेशन करी जाती है, सफिशिएंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाती है, पूरी डिटेल प्रोवाइड करी जाती है। ऐसे नहीं कि कल को कंपनी ने आज तो पैसा ले लिया उस बंदे से, लेकिन कल जो है लौटाते टाइम उसके साथ कुछ फ्रॉड कर रही है या मिसकंडक्ट करती है। ओके, सो एक capital Market कैसा होना चाहिए? An ideal capital Market must consist of these features. Okay, now this is all about the today's video. So we have discussed in today's video the features and nature of the capital Market. So guys, if you really like this video, please do like and subscribe my channel. And if you have any doubt on any topic, अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी डाउट आ रहा है, सो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में एक कमेंट कर दीजिएगा। And you can get all the notes in the description box and all the previous videos you also get in the description box. Okay, so thank you.